नमस्कार दोस्तों, Aghor Sadhana में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि तंत्र विद्या क्या है और ये कैसे काम करती है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो कई लोग तंत्र, तांत्रिक, जादू टोने का नाम सुनते ही डरने लगते हैं। ऐसा इसलिए भी क्योंकि कुछ स्वार्थी लोगों ने सीधे साधे लोगों को डराने धमकाने के लिए भी तंत्र क्रिया या तांत्रिकों के बारे गलत प्रचार किया है। इसी कारण लोग बिना सही जानकारी के इससे डरने लगते हैं। लेकिन वास्तव में तंत्र विद्या में तो तरह की साधनाएं होती हैं और दोनों के कार्य भी अलग-अलग माने जाते हैं। जाने तंत्र है क्या चीज, ध्यान से सुनना ये चीजें। तंत्र शास्त्र में दो तरह की साधनाओं का वर्णन मिलता है। पहली दक्षिण मार्ग और दूसरी वाम मार्गी। Tantra sadhana तंत्र क्रिया को वाम मार्गी साधना कहते हैं, जो असाधारण और भयावह होती है, लेकिन इस साधना को परिणाम तुरंत मिलता है। असाधारण प्रयत्न करने पर इसकी प्रतिक्रिया भी असाधारण होती है। तांत्रिक साधना प्रकृति में छिपी शक्ति पर अधिकार करने का एक उपक्रम है। इस दौरान व्यक्ति के साथ जो भी घटित होता है वह अचानक ही होता है, जिसकी वह कभी भी कल्पना नहीं कर सकता। यदि कोई साधक बिना जानकारी और तैयारी के तंत्र क्रिया करता है तो उसमें कोई गलती हो जाती है, तो ऐसे में उक्त साधक की मृत्यु भी हो सकती है। इसलिए Tantra sadhana करने वाला साधक इस साधना को करने से पहले समय को शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ और शक्तिशाली बनाता है, क्योंकि तांत्रिक साधना करने के वाले को साधना काल में कभी-कभी डरावने भूत प्रेत पिशाच देवदानव जैसी आकृतियां भी दिख सकती हैं। तांत्रिक क्रिया Tantra sadhana के बारे में कहा जाता है कि इस मार्ग के पथिकों के लिए यह कार्य तलवार की धार पर चलने के समान कठिन है। अक्सर ये देखा गया है कि बाजार में मिलने वाले तंत्र ग्रंथों में जो साधना विधियां लिखी गई हैं वे बहुत ही अधूरी होती हैं। इनमें आपको सिर्फ दो ही बातें मिलती है, एक साधना का फल, दूसरा साधन विधि का कोई छोटा सा अंग। इसलिए तांत्रिक विद्या का प्रयोग किसी योग्य जानकार के सानिध्य में ही करना चाहिए, नहीं तो जरा सी भी गलती होने पर परिणाम आपको बहुत खतरनाक प्राप्त हो सकते हैं। तो मेरा कहने का ये मतलब था कि जो भी लोग व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, गुरुजी मुझे ये साधना करनी है, आपने यूट्यूब पे बता रखी है, गुरुजी मुझे वो साधना करनी है, आपने यूट्यूब पे बता रखी है, तो हम कैसे कर सकते हैं। देखो, सबसे पहली चीज़ तो मैं आप सबको बता रहा हूँ, साधना को कभी भी छोटा मत समझो। आप ये मत देखो कि साधना दो दिन की है, तीन दिन की है, ऐसा बिल्कुल भी मत समझो। अगर हम लोग आपको बताते हैं कि दो दिन तीन दिन, तो कई बार उससे ज्यादा टाइम भी लग सकता है। ठीक है, ये आपके सानिध्य के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से उस साधना को कर रहे हो, कितनी पावर तरीके से आप उसको कर रहे हो, क्या हमने जो रूल और रेगुलेशंस आपको समझाई हैं क्या आप उसका पालन कर रहे हो, क्या आपका कोई गुरु है, क्या आपके पास कोई गुरु मंत्र है, क्या आपके पास कोई रक्षा घेरा है। ये सारी चीज़ों का आपको पता होना चाहिए। आप ऐसे ही साधना में बिना सोचे समझे किताब से उठा के, यूट्यूब से देख के या कहीं से भी देख के, चाहे मैं भी क्यों ना हो, अगर हम भी आपको जानकारी देते हैं तो हम भी थोड़ा बहुत उसमें आपको सावधानी बताते हैं। वो सावधानी क्यों बताई जाती है? आपके भले के लिए। और हर वीडियो के लास्ट में मैं यही बोलता हूं कि गुरु के बिना ज्ञान नहीं है, तो गुरु बनाना आवश्यक है। अब मेरा गुरु है, मैंने अपने गुरु से सारी चीजें सीखी, तो आज मैं कार्य कर रहा हूं। कोई भी कार्य करने से पहले उनका आशीर्वाद लेता हूं जरूर। हाँ, हम लोगों का भी गुरु है, हम तभी तो ये तंत्र विद्या सीखे हैं। तो आप बिना गुरु के कैसे सीख लोगे? बिना गुरु के तो कोई पढ़ भी नहीं सकता। अगर बिना गुरु के ज्ञान मिलता हो तो बच्चों को तो स्कूल में भेजा ही नहीं जाएगा, बच्चे तो अपने आप ही पढ़ लेंगे किताबों से। बिना गुरु के तुम कोई कार्य नहीं सीख सकते, इस चीज का आप लोग ध्यान रखो। और सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, गुरु मंत्र होता है। गुरु मंत्र का मतलब क्या होता है ये आज तक आपको पता नहीं होगा। गुरु मंत्र जो होता है हमारे सभी पापों का नाश नाश करता है और हमें स्वर्ग की सीढ़ी तक लेके जाता है। गुरु मंत्र का बहुत महत्व होता है, इसलिए गुरु मंत्र जपा जाता है। आप लोग इस चीज को समझो, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल Aghor Sadhana को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो धन्यवाद।